अब स्पोर फॉर्मेशन के बाद, स्पोर फॉर्मेशन के बाद जो नेक्स्ट मेथड हमारे पास आता है उसे हम कहते हैं, मेथड का नाम है that is fourth method of asexual reproduction we call regeneration. Regeneration में क्या होता है, लाइक एक ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे अब तक हम ऑर्गेनिजम्स ड्रॉ करते आए हैं, यहाँ पर भी हम एक ऑर्गेनिज्म ड्रॉ करेंगे। लाइक ये हमारा वो ऑर्गेनिज्म है जो कि है, जिसका नाम है प्लेनेरिया। प्लेनेरिया एक इस तरह का ऑर्गेनिज्म होता है जिसे अगर हम कट कर दें, लाइक हमने यहाँ पर इसे तीन पार्ट्स में कट कर दिया, तो इसके तीनों पार्ट्स नए ऑर्गेनिज्म फॉर्म हो जाएँगे, यानी कि ये तीनों पार्ट्स नए ऑर्गेनिज्म को रिप्रोड्यूस कर देंगे। लाइक एक प्लेनेरिया था, उसे हमने इस टाइप से तीन पार्ट्स में यहाँ से कट कर दिया लाइक दिस, और तीनों पार्ट से, लाइक इस पार्ट से ये नया ऑर्गेनिज्म बन गया, इस पार्ट से ये नया ऑर्गेनिज्म बन गया, और इस पार्ट से ये वाला नया ऑर्गेनिज्म फॉर्म हो गया। सो, इस टाइप का मेथड जो कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने आप को रिप्रोड्यूस करने के लिए यूज़ करता है, उस मेथड को कहते हैं हम रीजनरेशन। लेकिन रीजनरेशन एक थोड़ा सा डिफरेंट मेथड है। डिफरेंट मेथड क्यों है? क्योंकि इन्हें डिपेंड होना होता है कटिंग पर, ये अपने आप को अपने आप स्प्लिट नहीं कर सकते। नेक्स्ट, ये एक और चीज़ की वजह से डिफरेंट है। आप ये कह सकते हैं लाइक लिजर्ड, लिजर्ड का आप एग्जांपल ले सकते हैं कि वो भी रीजनरेशन करता है। नहीं, एक लिजार्ड रीजनरेशन नहीं करता। यहाँ पर रीजनरेशन शो कर रहा है कि जो जो पार्ट, जितने पार्ट कट हुए उतने पार्ट से नया ऑर्गेनिज्म बन जाए। लेकिन जब कभी भी हम लिजार्ड की किस, उसकी जो टेल होती है उसे अगर कट करते हैं तो वो सिर्फ अपनी टेल को ग्रो करवा पाता है, लेकिन उसकी जो टेल कट हो जाती है अलग, उससे नया ऑर्गेनिज्म फॉर्म नहीं होता। लेकिन रीजनरेशन मेथड का मतलब होता है कि जिस पार्ट में, यानी कि जितने पार्ट में कट हुआ उस हर एक पार्ट से नया ऑर्गेनिज्म बन जाए। तो इस मेथड को हम कहते हैं रीजनरेशन। यहाँ पर भी सिंगल पेरेंट इन्वॉल्वमेंट है, यानी कि एक ही पेरेंट इन्वॉल्व हुआ है, और कोई भी गैमेट्स का यूज यहाँ पर न्यू ऑर्गेनिज्म को फॉर्म करने के लिए नहीं हुआ। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ये हमारा फोर्थ मेथड है, दैट इज रीजनरेशन। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ह्यूमंस रीजनरेशन मेथड शो नहीं करते, लेकिन ह्यूमंस में भी बहुत सारी जगह ऐसी है, हमारी बॉडी में बहुत सारे सेल्स ऐसे हैं जो अपने आप को रीजनरेट कर सकते हैं। लाइक आप लिजार्ड का तो एग्जांपल ले लेते हैं कि लिजार्ड अपनी टेल को रीजनरेट कर देती है, लेकिन हमारी बॉडी में भी बहुत सारी वेस्ट एक तरह से सेल्स ऐसे हैं जो अपने आप को रीजनरेट कर लेते हैं। लाइक नेल्स, नेल्स में जो वेस्ट मटेरियल हमारी बॉडी में प्रोड्यूस होते रहता है एज अ नेल, वो बार बार रीजनरेट होता रहता है, बाहर कलेक्ट होता रहता है। हेयर्स भी एक तरह से हैं, लेकिन ये प्रॉपर एग्जाम्पल नहीं है। प्रॉपर रीजनरेशन आप किसे कहेंगे? जहां पर हर एक पार्ट से न्यू ऑर्गेनिज्म यहाँ पर डेवलप हो जाए, इस टाइप के मेथड को कहा जाएगा the method of regeneration in asexual reproduction.